हेलो प्यारे बच्चों, एनसीईआरटी मैथ कक्षा दसवीं में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर बारह, प्रश्नावली बारह दशमलव दो। प्रश्नावली बारह दशमलव एक हम पहले कर चुके हैं। आज हम करेंगे त्रिज्याखंड और वृत्तखंड के क्षेत्रफल के बारे में कि वृत्तखंड और त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल कैसे निकालते हैं। तो प्रश्नावली शुरू करने से पहले थोड़ा सा इंट्रोडक्शन कर लेते हैं, का परिचय कर लेते हैं त्रिज्याखंड और वृत्तखंड के क्षेत्रफल के बारे में, और त्रिज्याखंड और वृत्तखंड क्या होता है इस बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। फिर हम प्रश्नावली को शुरू करेंगे तो फिर आपको समझने में दिक्कत नहीं आएगी। बच्चों, यहाँ पर हमने दो वृत्त ले लिए हैं। फिर हमने यहाँ पर इस वृत्त के केंद्र को मिलाया है परिधि से, इस प्रकार से। तो ये हमारे पास क्या कहलाएगी? त्रिज्या। ये क्या है? त्रिज्या। और ये भी क्या है? त्रिज्या। इसका केंद्र हमने मान लिया ओ, इसको मान लिया हमने ए, और इस बिंदु को बी। अब हमारे पास इस त्रिज्या ने ओ ए ने और इस त्रिज्या ओ बी ने इस वृत्त को भागों में बांट दिया है। तो एक भाग तो इसका ये और एक भाग है ये बाहर का जो सफ़ेद दिख रहा है आपको, ये इस भाग में और इस भाग में इन त्रिज्याओं ने इस वृत्त को दो भागों के अंदर बांट दिया है। तो जो ये नीचे की जो लाइन खींच रखी है मैंने, ये जो भाग है ओ ए बी, इसको हम कहेंगे लघु त्रिज्याखंड। क्या कहलाएगा ये? लघु त्रिज्याखंड, क्योंकि इन त्रिज्याओं ने इसके खंड कर दिए हैं वृत्त के, तो ये कहलाएगा लघु त्रिज्याखंड। और जो ऊपर का भाग सफ़ेद भाग है ये कहलाएगा दीर्घ त्रिज्याखंड। ये लघु त्रिज्याखंड और ये ऊपर का भाग है वो दीर्घ यानी बड़ा त्रिज्याखंड, ये छोटा लघु त्रिज्याखंड। तो ये होता है त्रिज्याखंड। दूसरी आकृति के अंदर, इस वृत्त के अंदर हमने यहाँ पर एक जीवा ली है, इसको हमने नाम दे दिया ए बी। ये वृत्त का केंद्र ओ है। इस ए बी जीवा ने इस वृत्त को दो भागों में बांट दिया, एक भाग ऊपर का जिसको हम कहेंगे बड़ा भाग, एक भाग नीचे का छोटा भाग। इस भाग को मैं छायांकित कर देता हूं। तो अब ये जो नीचे का छायांकित भाग है ये कहलाएगा वृत्तखंड, लघु वृत्तखंड। क्या कहलाएगा? लघु वृत्तखंड।
ऊपर का जो भाग है, ऊपर वाला भाग वो कहलाएगा दीर्घ वृत्तखंड, यानी कि बड़ा भाग कहलाएगा दीर्घ वृत्तखंड और छोटा भाग है जो वृत्त का वो कहलाएगा लघु वृत्तखंड। तो ये हो जाएगा जो छायांकित भाग है ये लघु वृत्तखंड, ऊपर का जो सफेद भाग है वो हो जाएगा दीर्घ वृत्तखंड। तो ये अंतर होता है त्रिज्यखंड में और वृत्तखंड के अंदर। त्रिज्यखंड होता है वो त्रिज्याओं के द्वारा बनता है और जो वृत्तखंड होता है वो जीवा के द्वारा बनता है। इस बात को आपने ध्यान में रखना है। अब हमें त्रिज्यखंड और वृत्तखंड दोनों का क्षेत्रफल निकालना है। तो त्रिज्यखंड का जो क्षेत्रफल होता है वो होता है थीटा बटे तीन सौ साठ गुणा पाई आर स्क्वायर, जहाँ पर जो थीटा है हमारे पास वो थीटा है ये, ये थीटा कहलाएगा। जो इन इस चाप ने, ए बी चाप ने जो केंद्र के ऊपर जो कोण बनाया है, ए बी चाप ने केंद्र पर जो कोण बनाया है वो कहलाएगा थीटा। ये हमारा थीटा हो जाएगा बटे तीन सौ साठ गुणा पाई आर स्क्वायर। यहाँ पर आर है त्रिज्या, तो हमें यहाँ पर आर और थीटा दिया मिलेगा, उसको हम फार्मूले के अंदर, सूत्र के अंदर रख के आराम से त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। दीर्घ त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा, तो बच्चों हमारे पास दीर्घ त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल हो जाएगा, पूरे वृत्त के क्षेत्रफल में से घटा देंगे लघु त्रिज्यखंड का, तो आ जाएगा दीर्घ त्रिज्यखंड का। अब हम बात करते हैं वृत्तखंड के क्षेत्रफल के बारे में कि वृत्तखंड का क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे। इस आकृति में हमें निकालना है लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल। तो उसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम निकालेंगे त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ये पूरा, इस पूरे का क्षेत्रफल जिसके अंदर ये भाग भी आएगा, नीचे वाला ये सारा भाग आएगा, ये इस पूरे त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, और उसमें से घटा देंगे फिर हम त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल, तो हमारे पास बच जाएगा इस लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल। समझना बच्चों इसको ध्यान से। देखो हमारे पास वृत्तखंड का क्षेत्रफल निकालने का सीधा सूत्र नहीं है, उस पहले हम निकालेंगे त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल सूत्र से, उसके बाद फिर उसमें से घटा देंगे हम त्रिभुज का क्षेत्रफल, तो हमारे पास बच जाएगा वृत्तखंड का क्षेत्रफल। ये हमारे पास हो जाएगा थीटा।
तो वृत्तखंड का क्षेत्रफल हो जाएगा त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल घटा त्रिभुज ए ओ बी का क्षेत्रफल, ये हमारे पास आ जाएगा लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल। अब हमें निकालना हो दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल, तो उसके लिए क्या करेंगे, पूरे वृत्त के क्षेत्रफल में से घटा देंगे हम लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल, तो हमारे पास बच जाएगा दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल। तो हमारे पास दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल हो जाएगा वृत्त का क्षेत्रफल घटा लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल। अब बच्चों अगर हमें निकालनी हो चाप की लंबाई, इस वृत्त के अंदर अगर हमें इस चाप की लंबाई ए बी, ये इस वृत्तखंड की जो संगत चाप है ए बी, इसकी लंबाई निकालनी हो हमें, तो वो कैसे निकालेंगे, तो उसका सूत्र है, तो त्रिज्याखंड के संगत चाप की लंबाई, यानी इस त्रिज्याखंड के संगत चाप ये ए बी है जो, इसकी लंबाई हो जाएगी थीटा बटे तीन सौ साठ गुणा दो पाई आर, दो पाई आर. ये हो जाएगा सूत्र त्रिज्याखंड के संगत चाप की लंबाई निकालने का। अब बच्चों अगर हमें त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना पड़ेगा वृत्तखंड का क्षेत्रफल निकालने के लिए, वो आएगा त्रिज्याखंड के क्षेत्रफल में से हम घटाएंगे त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल, तो उसको कैसे निकालेंगे वो और देख लेते हैं। अगर बच्चों ये जो कोण है थीटा, इस ए बी चाप के द्वारा केंद्र पर बनाया गया कोण है जो थीटा, ये अगर 90 डिग्री है तो आप त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल सकते हैं बड़े ही आसानी से, एक बटा दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई। अगर हमारे पास जो थीटा है वो है 90 डिग्री, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल हो जाएगा एक बटा दो आधार गुणा ऊंचाई ये। और अगर मान लो ये कोण आपके पास 90 डिग्री का नहीं है तो क्या करेंगे, फिर आपने क्या करना है, आपने इस बिंदु से केंद्र से इस जीवा के ऊपर लंब डालना है इस तरह से। इसको जैसे हमने मान लिया एम, एम के ऊपर ये काटता ही जीवा को। फिर हम इस त्रिभुज को और त्रिभुज इसको, फिर हम त्रिभुज ओ एम ए व त्रिभुज ओ एम बी, इन दोनों को दिखाएंगे सर्वांगसम। ये दोनों त्रिभुजें सर्वांगसम हो जाएंगी। उसके बाद फिर अगर ये सर्वांगसम होंगी तो हमारे पास ए एम बराबर क्या आ जाएगा, बी एम, और ये जो कोण भी आपस में दोनों क्या होंगे बराबर। तो थीटा हमारा ये कोण जो आएगा हमारा यहाँ पर ए ओ एम बराबर होगा बी ओ एम।
थीटा बटे दो यानी थीटा का आधा हो जाएगा। फिर इसके बाद हमें क्या करना है, फिर हमें लगाना है इसके अंदर त्रिकोणमिति अनुपात, साइन थीटा या कोस थीटा। त्रिकोणमिति अनुपात लगा करके फिर हम इसके अंदर ओ एम या और ए एम ये निकालेंगे। फिर हमारे पास आ जाएगी ए बी की लंबाई, क्योंकि ए बी हमारे पास होगा ए एम का दुगना, ए एम हम निकाल लेंगे, उसका डबल कर देंगे हम। ए बी जो हमारे पास है वो है ए एम का दुगना हो जाएगा, क्योंकि दोनों त्रिभुज आपस में क्या है, सर्वांगसम, दोनों बराबर होंगे। तो ए एम को हम कह सकते हैं कि ए बी है वो ए एम का दुगना है। तो हम यहाँ से ट्रिग्नोमेट्री हमारे जो त्रिकोणमिति अनुपात है वहाँ से हम ए एम और ओ एम निकाल लेंगे। हम यहाँ पर सूत्र लगाएंगे एक बटा दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई, इस तरह से हम त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालेंगे। तो अगर आपके पास थीटा है वो नब्बे डिग्री नहीं है तो हमें हर एक सवाल के अंदर त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए ये करना पड़ेगा। हर एक सवाल के अंदर सबके अंदर सेम तरीका होगा कि आपने पहले त्रिभुजों को सर्वांगसम सिद्ध करना है, फिर हमें ओ एम और ए एम का मान निकालना है त्रिकोणमितीय अनुपात का सहारा लेकर के, फिर वहाँ से हम सूत्र लगाएंगे एक बटा दो आधार गुणा ऊंचाई।